कांग्रेस में जो काम कर कर के मज़ा आता था वो कहीं आता ही नहीं। राहुल जी की मेहरबानी है कि कांग्रेस में दोबारा वापसी हो रही है। बड़े दिल के लोग हैं, बड़े दिल के लोग हैं, बड़ा दिल दिखाते हैं। नहीं, इंशाअल्लाह सात तारीख को हम लोग पार्टी ज्वाइन करेंगे।
जिस खबर का सब लोग बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, आखिर वो खबर आई गई है। इंतजारी घड़ियां खत्म हो गई और इमरान मसूद एक साल बाद फिर से कांग्रेस में वापसी हो रहे हैं। खुद इस बात की जो चर्चाएं थी उसको लेकर जब भी हमने इमरान मसूद से बात की तो उन्होंने उनको एक सोशल मीडिया की अफवाहबाजी बताया, लेकिन अब वो उन चर्चाओं पर विराम लग चुका है। इमरान मसूद हमारे साथ हैं बात करने के लिए। इमरान जी, सुबह हमने आपसे पूछा 7 अक्टूबर आप जा रहे हैं, आपने कह दिया कि अल्लाह बताएंगे, अल्लाह बेहतर जाने, लेकिन अब क्लियर हो गया है, क्या तय हुआ है?
अल्लाह बेहतर जानता है। हाँ, इंशा नहीं, इंशाअल्लाह सात तारीख को हम लोग पार्टी ज्वाइन करेंगे।
जी।
पार्टी से क्लियर मैसेज आ गया क्लियरेंस का, तो पार्टी सात तारीख को ज्वाइन करेंगे इंशाअल्लाह।
तो क्या कुछ अब समीकरण बन जाएंगे जिले के अंदर? क्या लोकसभा चुनाव इमरान मसूद फिर से दोबारा सहारनपुर से लड़ेंगे? 2014 आपने लड़ा, 2019 लड़ा, तो अब 2024 के लिए क्या तैयारियां रहेंगी सर?
जो पार्टी का निर्णय होता है ये कि उसके अंदर कोई ज़्यादा किसी का दखल अंदाजी होती नहीं, जो, जो पार्टी बेहतर समझेगी वही फैसला होगा।
हमने सहारनपुर में आज चर्चा की थी इमरान मसूद को लेकर, लगातार लोग, हमने उनसे पूछा कि इमरान मसूद को जो विपक्षी कहते दल बदलू हैं, लेकिन उनका कहना साफ तौर पर यह है कि वो अपने समर्थकों की ही राय लेकर पार्टी चेंज करते आ रहे हैं।
देखिए, जो मेरे समर्थक कहते हैं मैं वही कर देता हूँ। मैंने उनसे कहा था भाई तुमने मुझे गड्ढे में गिराया था, अब तुम ही निकाल रहे हो, तुम ही कह रहे हो, तो एक ही बात है, करता तो नहीं कि कह पर हूँ, ये बात तो सही है। अपने समर्थकों से पूछे बिना मैं कुछ भी नहीं करता।
तो क्या लगता है इमरान मसूद जी के क्या कुछ समीकरण बदल जाएंगे उत्तर प्रदेश के अंदर? आपकी दोबारा फिर से घर वापसी हो चुकी है, क्या आपको इस बात का मलाल भी था कि आप एक साल कांग्रेस से अलग रहे?
ये तो मैं लगातार बोलता हूँ, <laughs> कांग्रेस में जो काम कर कर के मज़ा आता था वो कहीं आता ही नहीं। और इसीलिए आप देखिए कि डेढ़ साल के बहुत छोटे अरसे में मुझे अल्लाह का करम है, एहसान है, और प्रियंका जी की मेहरबानी है, राहुल जी की मेहरबानी है कि कांग्रेस में दोबारा वापसी हो रही है। बड़े दिल के लोग हैं, बड़े दिल के लोग हैं, बड़ा दिल दिखाते हैं।
कितनी मजबूत हो जाएगी अब कांग्रेस और साथ ही इंडिया गठबंधन उत्तर प्रदेश में?
वो पहले से ही मजबूत है भाई।
जी।
मैं तो बहुत छोटा सा प्यादा हूँ, आप मेरे से ऐसी बात क्यों पूछ रहे हो? तो पहले से ही बहुत मजबूत है।
नहीं, आपके साथ भी एक अच्छा पॉपुलैरिटी है, आपकी फ्रेंड फॉलोइंग भी बहुत अच्छी है, तो कितना मजबूत अब हो जाएगा इंडिया गठबंधन, तो पूछना चाह रहे हैं।
देखिए, हमने जो सपना पार्टी के लिए जिस टाइम काम करते थे देखा था, मुझे लगता है 2024 में हम वो पूरा करेंगे।
तो ये थे इमरान मसूद, जिन्होंने क्लियर कर दिया है कि वो 7 तारीख को कांग्रेस में शामिल होने जा रहे हैं और एआईसीसी ऑफिस में इनकी जो है, जो ज्वाइनिंग होगी और उसको लेकर हरी झंडी जो थी वो मिल गई। लगातार हम जितनी बार भी इमरान मसूद से मिलते थे तो उनसे यही सवाल पूछते थे कि कब आप कांग्रेस ज्वाइन करेंगे या कुछ और पार्टी में जाएंगे, लेकिन इमरान मसूद हर बार उन खबरों को दरकिनार कर देते। लेकिन आज खुद इमरान मसूद ने फैसला ले लिया और बता दिया है कि इमरान मसूद अब 7 तारीख को कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। TV9UP के लिए सहारनपुर से विकास कपिल।